जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों ये क्या है कि आज का हमारा सेट टू है हमारी ये marathon सीरीज़ का, जिसमें 5000 प्लस MCQ मैं आपको कराऊंगा। तो अगर आपको इस लेक्चर की pdf चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो आज का क्या है कि हमारा सेट टू है और आज दस अक्टूबर है। तो यहाँ पर क्या कि सबसे पहला आज हमारा क्वेश्चन देखते हैं। तो हमने पहले वाली वीडियो में देखे थे एक से लेकर के दस क्वेश्चन, तो आज भी क्या है कि हम इसमें एक से मतलब दस क्वेश्चन देखेंगे जो हमारे ग्यारह से लेकर के बीस होंगे। तो यहाँ पर सबसे पहला हमारा ये कह रहा है कि which of the following statement correct regarding fundamental rights. तो यहाँ पर ये फंडामेंटल राइट्स के बारे में बता रहा है। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा कि स्टार्टिंग में हमारे सात फंडामेंटल राइट्स के, उसके बाद में क्या है कि हमारे छः फंडामेंटल राइट्स हो गए। जो हमारा फंडामेंटल राइट इकतीसवां था राइट टू प्रॉपर्टी, उसको हटा करके आर्टिकल तीन सौ ए के तहत में हमने लीगल राइट बता दिया था। तो यहाँ पर क्या कि ये सारी चीज़ें मैंने आपको कल बताई थी। तो अब यहाँ पर देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर क्या कि देखो अभी यहाँ पर क्या कि आपने देखा होगा कि जो हमारे फंडामेंटल राइट्स है बारह से पैंतीस है। तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि किसी को ये याद नहीं होते। तो जैसे मैंने ना एक इसकी ट्रिक बना रखी है, अगर आपको ये पढ़नी है तो मैं इसके लिए एक अलग से वीडियो बना कर ले आऊँगा। जैसे पढ़े यूटी साम्स बोलिए टे पमटी ले, तो यहाँ पर क्या कि ये हमारे पूरे के पूरे फंडामेंटल राइट्स आ जाते हैं इसके अंदर में। ऐसे ही क्या है कि ये तो हमारा फंडामेंटल राइट्स के लिए था। अब ऐसे ही जैसे इसमें फंडामेंटल ड्यूटीज़ है, आपने देखा होगा हमारा अगला क्वेश्चन जो है वो फंडामेंटल ड्यूटीज़ से रिगार्डिंग है। तो यहाँ पर मैंने इसकी ऐसे ट्रिक बना रखी है, फसद है हैस पे। तो यहाँ पर क्या है कि ये दोनों के लिए क्या है कि मैं एक अलग से वीडियो ले आऊँगा, उसमें ट्रिक बता दूंगा कि ये कैसे आपको याद करना है। तो यहाँ पर आपको फंडामेंटल राइट्स और फंडामेंटल ड्यूटी बहुत प्यार से याद हो जाएगी। तो यहाँ पर अब सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर कह रहा है कि फंडामेंटल राइट्स के बारे में कह रहा है, कह रहा है they are sacrosanct in nature and can not be amended. तो यहाँ पर देखो सैक्रोसैंक्ट का मतलब ये बता रहा है कि ये फंडामेंटल राइट्स पवित्र हैं, और यहाँ पर पवित्र का मतलब है कि इनको अमेंडमेंट नहीं करा जा सकता। तो यहाँ पर ये वाली स्टेटमेंट हो जाती है गलत है, क्योंकि ना तो ये सैक्रोसैंक्ट इन नेचर में और मतलब एक तरीके से इनको अमेंडमेंट करा जा सकता है। क्योंकि आपने देखा होगा कि जब कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था तो उन्नीस सौ इक्यावन में पहला वो आता है केस, शंकरी प्रसाद का केस, इसमें बोला जाता है कि हम फंडामेंटल राइट्स को अमेंड कर सकते हैं। फिर उसके बाद में 1967 का केस आता है गोलकनाथ का, उसमें कहता है कि भैया हम अमेंडमेंट नहीं कर सकते। तो लेकिन यहाँ पर याद रखना आज की डेट में क्या है कि हम फंडामेंटल राइट्स को अमेंड कर सकते हैं। तो हमारी पहली जो स्टेटमेंट हो जाती है वो हो जाती है गलत। अब यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है they are available against the actions of both state and private individuals. तो ये वाली स्टेटमेंट हो जाती है बिल्कुल ठीक। तो आप ऐसे समझो इसको, जैसे हमारा आर्टिकल 14 है वो हमको इक्वालिटी के बारे में बताता है। तो यहाँ पर क्या है कि सरकार की जिम्मेदारी है कि भैया इक्वालिटी प्रोवाइड करेगी। अब ऐसे हमारा आर्टिकल 17 है, जैसे वो अनटचेबिलिटी को रोकता है। तो यहाँ पर क्या है कि कोई प्राइवेट प्लेयर भी किसी को मतलब एक तरीके से अनटचेबिलिटी की प्रैक्टिस को नहीं कर सकता। तो यहाँ पर पब्लिक और यहाँ पर प्राइवेट दोनों ही इसके अंदर में काउंट होते हैं। अब थर्ड स्टेटमेंट कह रहा है कि they operate as चेक्स ऑन द टायरनी यानी कि अत्याचार of both executive and legislature, यानी कि एक तरीके से ये जो अत्याचार करते हैं एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर उसके अगेंस्ट में ये काम करता है। तो हमारी ये वाली स्टेटमेंट भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो हमारा आंसर क्या है कि इसमें टू एंड थ्री बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो यहाँ पर ये पहला क्वेश्चन होता है। अब यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि which of the following statement correct regarding fundamental duties. तो दोस्तों आपको पता होगा कि जो हमारा फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट था 1976 का, तो यहाँ पर क्या है कि सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी बनाई गई थी। तो यहाँ पर क्या है कि इस कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशन से दी थी। तो उस टाइम पर क्या है कि दस फंडामेंटल ड्यूटीज़ को ऐड करा गया था इस सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी की रिकमेंडेशन पर। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट करा जाता है नाइनटीन सेवेंटी सिक्स के अंदर में, तो उस टाइम पर दस फंडामेंटल ड्यूटीज़ डाली जाती है। तो यहाँ पर याद रखना ये जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ है ना ये हमने यूएसएसआर से ली थी। और यहाँ पर क्या है कि जो हमारी इलेवंथ ये फंडामेंटल ड्यूटी है ये क्या है कि हमने एट्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट करके यानी कि दो हज़ार दो में ये अपने कॉन्स्टिट्यूशन में डाला था। तो ये क्या है कि हमारा फंडामेंटल ड्यूटीज़ से बेसिक हो गया। अब यहाँ पर इसकी जैसे ट्रिक है कि फसद है हैस पे, तो यहाँ पर क्या है कि मैं अभी अगली एक वीडियो लेकर के आऊँगा उसमें आपको ट्रिक बताऊँगा। तो ये हो गया बेसिक। अब क्वेश्चन को पढ़ेंगे तो कह रहा है कि they can be used by the courts to determine the constitutionality of law. तो ये वाली स्टेटमेंट ठीक हो जाती है। दोस्तों आपको पता होगा कि देखो जब उन्नीस सौ बानवे में क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट ने एक तरीके से अपना डिसीजन लिया। ये आपको एक फैक्ट है जिसको याद करना होगा। तो सुप्रीम कोर्ट कहती है कि अगर हमको एक तरीके से अगर सरकार को मतलब कि फंडामेंटल ड्यूटीज़ को भैया एक तरीके से यूज़ करा जाएगा कॉन्स्टिट्यूशनलिटी ऑफ लॉ की डिटरमाइन करने के लिए। तो यहाँ पर क्या है, पहली स्टेटमेंट हो जाती है हमारी ठीक। तो ये 1992 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला था। अब यहाँ पर बोल रहे हैं कि they can be enforced by the parliament through legislation. तो देखो यहाँ पर क्या है, कंफ्यूजन पॉइंट है यहाँ पर ये कह रहे हैं कि क्या इसको एनफोर्स कराया जा सकता है पार्लियामेंट के द्वारा अगर हम कोई कानून लाते हैं तो। तो ये स्टेटमेंट हो जाती है बिल्कुल ठीक। अगर यहाँ पर एक आदमी जाता है, इंडिविजुअल जाता है, वो कह रहा है कि जैसे फंडामेंटल राइट्स है ना कि अगर कोई वॉयलेट करता है तो हम वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल बत्तीस का सहारा लेके और हाई कोर्ट में दो सौ छब्बीस का, तो यहाँ पर हम रिट पिटीशन डाल सकते हैं कि हाँ ये फंडामेंटल राइट्स वॉयलेट हो रहे हैं हमारे, तो इसको क्या है कि आप एनफोर्स कर दो। तो फंडामेंटल राइट्स में तो हम यहाँ पर एनफोर्स करवा लेते हैं, लेकिन अगर कोई इंडिविजुअल जाता है फंडामेंटल ड्यूटी को एनफोर्स करवाने के लिए तो वो इंडिविजुअल भैया एनफोर्स नहीं करवा सकता। तो यहाँ पर ये तो हो गया इंडिविजुअल के केस में, लेकिन यहाँ पर ये बोल रहा है लेजिस्लेशन पार्लियामेंट के द्वारा, तो यहाँ पर ये पार्लियामेंट करवा सकती है, इंडिविजुअल एनफोर्स नहीं करवा सकता। तो हमारी जो है स्टेटमेंट दोनों ठीक हो जाएगी यहाँ पर। अब यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा which of the following are the features of Indian secularism as adopted in the constitution. तो देखो दोस्तों यहाँ पर सेक्युलरिज्म की बात करी गई है, तो यहाँ पर जब भी आप क्वेश्चन देखोगे ना PRELIMS या फिर मेंस में, तो यहाँ पर सेक्युलरिज्म के बारे में दो चीज़ें देखने को मिलती है, एक वेस्टर्न सेक्युलरिज्म और एक इंडियन सेक्युलरिज्म। तो यहाँ पर क्या है कि जो वेस्टर्न सेक्युलरिज्म है ना, एक तरीके से इसमें जो रिलीजन है और एक तरीके से जो स्टेट है ना बिल्कुल सेपरेट है दोनों, यानी कि रिलीजन के मामले में स्टेट बिल्कुल भी कुछ भी नहीं कहेगा। जैसे हम फ्रांस का एग्जाम्पल देखते हैं, यहाँ पर क्या है कि अगर रिलीजन यानी कि धर्म कुछ भी कह रहा है ना तो स्टेट बिल्कुल भी इंटरफेयर नहीं करेगी भले ही कुछ भी हो जाए। लेकिन इंडिया का केस में क्या है कि इंडिया में इंटरफेयर करा जाएगा। तो यहाँ पर क्या है कि ये हमने आज़ाद मतलब धर्म के लिए, रिलीजन के लिए फ्रीडम तो दे रखी है, लेकिन कुछ कंडीशंस लगा रखी है, जैसे पब्लिक ऑर्डर हो गया, हेल्थ हो गया, मॉरलिटी हो गई। यानी कि अगर कोई रिलीजन का यूज़ कर रहा है तो इस रिलीजन की वजह से अगर हमारे पब्लिक ऑर्डर पर कुछ दिक्कत आती है, जैसे कि हेट्रेड फैलाई जा रही है, इस तरीके से क्या है कि जो हमारी हारमोनी में क्या हो रहा है, भाईचारा में ए, कुछ मतलब एक तरीके से कम्युनलिज्म हो रहा है धर्म का नाम लेकर के, तो अगर ऐसी सिचुएशंस आती है तो भैया स्टेट गवर्नमेंट इंटरफेयर कर सकती है। तो ये हमारा वेस्टर्न सेक्युलरिज्म और इंडियन सेक्युलरिज्म में थोड़ा डिफरेंस देखने को मिलता है। तो अब यहाँ पर हम दोबारा से क्वेश्चन की स्टेटमेंट को पढ़ेंगे। कह रहा है which of the following are the features of Indian secularism as adopted in the constitution. तो यहाँ पर कह रहे हैं पहला statement, religion is a personal matter and there is no interference by the state. तो ये वाली स्टेटमेंट जो है गलत हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर इसने पूछा इंडियन सेक्युलरिज्म का फीचर, और इंडियन सेक्युलरिज्म में हमको पता है कि यहाँ पर स्टेट इंटरफेयर करती है। अब यहाँ पर सेकंड कह रहा है कि no citizen can be denied entry into any educational institute of the state on the grounds of religion और कास्ट। तो ये वाली स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। अब यहाँ पर थर्ड कह रहा है कि एवरी रिलीजियस डिनोमिनेशन, यानी कि कोई भी जो धर्म है उसका राइट है कि वो इस्टेब्लिश कर सकता है और मेंटेन कर सकता है charitable institutions without any limitations. तो देखो इसमें क्या है कि आधी स्टेटमेंट तो ठीक दे रखी है, लेकिन आधी स्टेटमेंट गलत दे रखी है। हम क्या है कि अपना हमको राइट देता है कि हाँ भैया हम इस्टेब्लिश भी कर सकते हैं और मेंटेन भी कर सकते हैं अपना इंस्टीट्यूशंस, लेकिन हमको क्या है कि लिमिट लगा रखी है, जैसे कि पब्लिक ऑर्डर हमारा मतलब बिगड़ना नहीं चाहिए, हेल्थ और मॉरलिटी। तो ये कंडीशंस यहाँ पर लगा रखी है। तो हमारी जो है ना थर्ड स्टेटमेंट भी हो जाएगी गलत, तो हमारा मात्र सेकंड वाली स्टेटमेंट हो जाएगी ठीक। तो ये कह रहा है कि select the correct answer using the code given below, तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें सेकंड ओनली। अब यहाँ पर फोर्टीन क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है which of the following Supreme Court cases are related to dispute या फिर conflict between fundamental rights and DPSP. तो दोस्तों यहाँ पर क्या कि ये ना हमारा फैक्चुअल क्वेश्चन है, तो यहाँ पर आपको याद करना होगा कि जैसे अगर आपने लक्ष्मीकांत बुक पढ़ी होगी तो उसमें बिल्कुल बहुत अच्छे से इसमें दे रखा है कि फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपी के ऊपर बहुत ज़्यादा डिबेट के ऊपर इन्होंने डीपली दे रखा है। तो यहाँ पर क्या है कि कुछ केस आते हैं यहाँ पर जो हमारे फंडामेंटल राइट्स और हमारे डीपीएसपी से रिलेटेड है। तो यहाँ पर हमारे चार मेन इंपॉर्टेंट ये केस आते हैं। तो यहाँ पर देखो आपको पता होगा उन्नीस सौ इक्यावन में क्या है कि शंकरी प्रसाद का केस आता है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि एफआर और डीपीएसपी में हमको चार केस देखने को मिलता है। उन्नीस सौ इक्यावन में आता है शंकरी प्रसाद का केस। तो यहाँ पर क्या है कि फंडामेंटल और डीपीएसपी में ये बोला जाता है कि अगर हम एक तरफ देखते हैं डीपीएसपी, तो यहाँ पर इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि हम डीपीएसपी को यानी कि फंडामेंटल राइट्स को अमेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर फंडामेंटल राइट्स की बात करी जा रही है कि हम फंडामेंटल राइट्स को अमेंड कर सकते हैं अगर हमको डीपीएसपी को इम्प्लीमेंट करना है तो। तो ये शंकरी प्रसाद का केस होता है। अब उसके बाद में नाइनटीन 1967 में, यानी कि इसके छः साल के बाद में गोलकनाथ का केस आता है। तो यहाँ पर बोलता है कि भैया नहीं, यहाँ पर मना कर दिया कि हम फंडामेंटल राइट्स को अमेंड नहीं कर सकते अगर हमको डीपीएसपी इंप्लीमेंट करना है तो। तो दोस्तों आप यहाँ पर कैसे याद करोगे कि पहले कर सकता है, आप ऐसे इसको समझो कि आपने यूपीएससी की तैयारी के लिए स्टार्टिंग करी तो आपको स्टार्टिंग में लगता है कि हाँ भैया मैं कर सकता हूँ, यानी कि मैं कर सकता हूँ, आई कैन डू इट. तो यहाँ पर क्या कि स्टार्टिंग में होगा कि हाँ हम फंडामेंटल राइट्स को भी अमेंड कर सकते हैं। फिर उसके बाद में टाइम पीरियड जाता है एक साल दो साल, उसके बाद में हमको थोड़ा लगता है कि भैया अब हमसे नहीं होगी यूपीएससी, तो हमको ऐसी फीलिंग आती है कि वी कैन नॉट, यानी कि हम अमेंड, यानी कि इसमें क्या है कि हम अमेंडमेंट नहीं कर सकते। तो पहले लगता है कर सकते हैं, दूसरी बारी में लगता है कि भैया नहीं कर सकते। फिर तीसरी बारी में ऐसे क्या कि इसमें उन्नीस सौ तिहत्तर में अब यहाँ पर क्या कि दोबारा से छः साल के गैप के बाद में केशवानंद, ये तो सबको ही पता होगा कि बेसिक स्ट्रक्चर का कंसेप्ट लाया गया था इसके अंदर में। तो यहाँ पर क्या कि इन्होंने बोला कि हम फंडामेंटल राइट्स को अमेंडमेंट कर सकते हैं, लेकिन इसका जो बेसिक स्ट्रक्चर है ना उसको हम अमेंड नहीं कर सकते। जैसे कि सोवरेनिटी हो गया, सोशलिस्ट, सेक्युलर, इंटेग्रिटी, ये सारे जो प्रियम्बल के फीचर्स है ना, ये क्या है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की बुनियाद है, हम इसको हिला नहीं सकते। तो अब यहाँ पर उन्नीस सौ अस्सी में यानी कि सात सालों के बाद में मिनर्वा मिल्स का केस आता है, तो ये नाइनटीन एट्टी में केस आता है। तो यहाँ पर बोला जाता है कि जैसे फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपी की बात करी जा रही है ना, तो यहाँ पर बोला है कि जैसे आर्टिकल फोर्टीन हो गया, आर्टिकल नाइनटीन हो गया, तो एक तरीके से जैसे इक्वालिटी की बात करता है और एक तरीके से हमको फ्रीडम देता है। तो यहाँ पर इन्होंने बोला कि डीपीएसपी क्या है कि इन केसेस में हमको क्या है कि सुप्रीम देखने को मिलता है, यानी कि फंडामेंटल राइट्स के कंपैरिजन में, और जो बाकी प्रोविजंस है ना फंडामेंटल राइट्स के, जैसे आर्टिकल फिफ्टीन, सिक्सटीन, ये जितने भी पार्ट्स बच गए, तो यहाँ पर इन्होंने बोला है कि ये क्या है कि इन केसेस में भैया फंडामेंटल राइट्स जो है सुप्रीम रहेगा डीपीएसपी के केसेस में। तो यहाँ पर क्या है कि देखो आज की जो प्रेजेंट कंडीशंस है ना वो ये है कि फंडामेंटल राइट्स सुप्रीम है डीपीएसपी के कंपैरिजन में। तो ये क्या है कि हमारा बेसिक हो गया। तो आप यहाँ पर ऐसे समझो कि जब भी फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपी की बात होगी तो ये चार केसेस जो है हमारे इंपॉर्टेंट हो जाता है, शंकरी प्रसाद, गोलकनाथ, केशवानंद और मिनर्वा मिल्स केस। तो यहाँ पर क्या है कि इसके ईयर भी आपको याद होने चाहिए कि उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ तिहत्तर और उन्नीस सौ अस्सी। अब यहाँ पर क्या है इन्होंने बोला कैन अमेंड, यानी कि हम अमेंडमेंट कर सकते हैं, फिर नहीं कर सकते हैं, फिर उन्होंने बोला कर सकते हैं लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर हो गया। फिर उन्होंने बोला कि फंडामेंटल राइट्स क्या है कि भैया प्रिवेल होंगे डीपीएसपी के ऊपर में, ये सारी की सारी चीज़ें आ गई। तो अब यहाँ पर हम क्वेश्चन देखेंगे, क्या रहा है फोर्टीन क्वेश्चन कह रहा है which of the following Supreme Court cases related to dispute या फिर कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी। तो यहाँ पर कह रहा है कि I R Coelho case. तो यहाँ पर क्या है कि जो कोएलो केस है ना दो हज़ार सात का, ये क्या है कि जुडिशियल रिव्यू से रिलेटेड है। तो यहाँ पर क्या है कि ये जो जैसे इंपॉर्टेंट केसेज हो गए तो इसकी क्या है कि हमको जजमेंट के साथ में पता होना चाहिए। तो यहाँ पर ऐसे याद रख लेना, कूलो है, कूलो तो कूलो का है जुडिशियल रिव्यू। अब जैसे गोलकनाथ केस है हमने नाइनटीन सिक्सटी सेवन में देखा, तो ये वाला तो हो जाएगा बिल्कुल ठीक कि हाँ डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट से रिलेटेड है। पहले वाला स्टेटमेंट हो जाएगी गलत क्योंकि जुडिशियल रिव्यू से। अब यहाँ पर थर्ड आता है मेनका गांधी केस। देखो ये गांधी जी के बारे में है।
मतलब मेनका गांधी, तो आप ऐसे याद करो 1978 का केस है, तो उस टाइम पर क्या होगी ये थोड़ी जवान होगी। तो ये क्या है कि हमारा आर्टिकल 21 से रिलेटेड है। आज क्या चल रहा है हमारा 2022, तो आप इसको ऐसे याद करना कि 2022 चल रहा है, 1978 का केस है और यहाँ पर मेनका गांधी क्या है, लड़की है। तो एक तरीके से अगर आज ये जिंदा, मतलब अगर ये होती तो एक तरीके से क्या है कि ये बुढ़िया होती, तो आ, ये बुढ़िया है उस टाइम पर जवान होती तो इक्कीस साल की होती। तो ये हमारा आर्टिकल ट्वेंटी वन से रिलेटेड है। तो यहाँ पर फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपी के कॉन्फ्लिक्ट के बारे में नहीं कह रहा। अब फोर्थ स्टेटमेंट कह रहा है मिनर्वा मिल्स केस, तो यहाँ पर क्या है कि ये चौथी स्टेटमेंट हो जाती है, बिल्कुल ठीक अभी हमने देखा, तो हमारा आंसर हो जाएगा टू एंड फोर। तो यहाँ पर क्या है कि हमने ये क्वेश्चन देखा है। अब यहाँ पर अपना फिफ्टींथ क्वेश्चन को देखते हैं। तो यहाँ पर कह रहा है कि which of the following would fall under the definition of state as defined in article 12 of the constitution. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि हमारे फंडामेंटल राइट्स से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो आपको पता लग गया कि 12 से 35 हमारे आर्टिकल आते हैं इसमें, और जो सबसे पहला आर्टिकल है ट्वेल्थ, वो एक तरीके से मतलब स्टेट की डेफिनेशन देता है। तो अगर आपने एक आर्टिकल पढ़े होंगे तो यहाँ पर ये कहता है कि जैसे हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट हो गई, यानी कि स्टेट के अंदर में कौन कौन आएगा, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट हो गई प्लस पार्लियामेंट हो गई, स्टेट गवर्नमेंट हो गई प्लस पार्लियामेंट स्टेट लेजिस्लेचर हो गई। अब यहाँ पर क्या है कि जैसे हमारी लोकल अथॉरिटीज़ हो गई, जैसे कि पंचायत हो गई, म्यूनसिपैलिटीज़ हो गई, ट्रस्ट वगैरह हो गई, ये सारी चीज़ें। और अदर्स में जैसे ये आते हैं ना कि हमारे एल आई सी वगैरह हो गई, ओ एन जी सी हो गई, तो ये सारे क्या है कि हमारी स्टेट की डेफिनेशन में आते हैं। अब इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी एक जजमेंट में बोला कि अगर कोई प्राइवेट बॉडी है ना, यानी कि कोई भी प्राइवेट बॉडी है, वो भी स्टेट की डेफिनेशन में आएगी, लेकिन यहाँ पर उसने एक कंडीशन रखी कि ये जो प्राइवेट बॉडी होगी उसके पास क्या है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर होगी, यानी कि कोई भी उसके अंदर में प्रावधान ऐसा हो कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रही हो, तो अगर कोई भी ऐसी पावर है ना तो वो भैया हमारी स्टेट की डेफिनेशन के अंदर में आएगी। तो जैसे डीएमआरसी हो गया, अब यहाँ पर इन्होंने ऑप्शन दे रखे कि चार की इसमें से स्टेट के अंदर में कौन आता है, तो डीएमआरसी हो गई, तो यहाँ पर क्या है कि ये भी हमारी स्टेट के अंदर में आएगी। यूआईडीआई यानी कि unique identification authority of India, ये भी हो गई। अब थर्ड कह रहा है नीति आयोग, नीति आयोग भी यहाँ पर क्या है कि हमारी सरकार से जुड़ी हुई है, आरबीआई, तो यहाँ क्या है कि हमारी ये चारों जो है स्टेटमेंट ठीक हो जाती है। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 16 को देखेंगे तो देखो ये क्या है कि हमारा करंट अफेयर्स का है ये टॉपिक। तो यहाँ पर ये कह रहा है कि जो वेडल सी है वो रिसेंटली हमने न्यूज़ में देखा था, वो मतलब कहाँ पर उसकी लोकेशन देखने को मिलती है। तो यहाँ पर जैसे ऑप्शन दे रखा है ईस्टर्न इंडियन ओशन हो गया, वेस्टर्न पैसिफिक ओशन हो गया, आर्कटिक या फिर एंटार्क्टिक। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि देखो ये क्या है कि हमारा एंटार्क्टिक वाला रीजन हो गया और ये एक तरीके से क्या है कि हमारा ये अर्थ हो गई। अब यहाँ पर हमको एंटार्क्टिक देखने को मिलता है, यहाँ पर हमको क्या है कि साउथ पोल है ये हमारा। अब इसके यहाँ पर क्या है कि एक तरीके से यहाँ पर हमको ये वेडल सी देखने को मिलता है। तो यहाँ पर क्या है कि ये अब आप यहाँ पर इस फोटो को देख के लगा सकते हो अंदाज़ा कि ये क्या है कि हमारे एंटार्क्टिक वाले रीजन की बात कर रहा है। तो हमारा आंसर हो जाएगा ये वाला ठीक। अब यहाँ पर सत्रहवां क्वेश्चन कह रहा है कि with reference to the central vigilance commission consider the following statement. तो दोस्तों यहाँ पर ये सीवीसी के बारे में बात कर रहा है। तो यहाँ पर क्या है कि देखो आप ऐसे समझो कि ये 1960 में क्या है कि एक कमेटी बनाई गई थी जिसका नाम था संथानम कमेटी। तो यहाँ पर क्या है कि इस कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशंस दी। तो यहाँ पर क्या है कि इसने रिकमेंडेशंस दी, तो यहाँ पर इन्होंने बोला कि हमको एक सीवीसी लानी चाहिए। तो यहाँ पर क्या है कि सरकार ना अपना एग्जीक्यूटिव रिजोल्यूशन लेकर के आती है। तो ये एग्जीक्यूटिव रिजोल्यूशन लेकर के आई 1964 में। तो इसने रिकमेंडेशंस दी कि भैया सीवीसी बनानी चाहिए, तो यहाँ पर ये बना दी। फिर उसके बाद में 2003 में क्या होता है, सरकार ना इस एग्जीक्यूटिव यानी कि ये सीवीसी को एक तरीके से स्टैट्यूटरी बॉडी का दर्जा दे देती है। आ, आ, ये लक्ष्मीकांत में। और यहाँ पर क्या है कि जो हमारी सुभाष कश्यप बुक है बहुत अच्छे से इन्होंने बता रखा है कि पहले 1964 में एग्जीक्यूटिव, तो आपको ये पॉइंट याद रखने की ज़रूरत है 1964 और यहाँ पर 2003, यानी कि पहले तो लाया गया एग्जीक्यूटिव रिजोल्यूशन, फिर 2003 में स्टैट्यूटरी बॉडी इसको बना दिया गया था। तो यहाँ पर क्या है कि जैसे हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, तो आपने देखा होगा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ क्या है कि दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। तो आपने स्टार्टिंग में देखा कि पहले एक इलेक्शन कमिश्नर हुआ करते थे, फिर उसके बाद में एक के साथ में क्या है कि दो हमने और ऐड कर दिए, फिर दो के बाद में ये क्या है कि हमने हटा दिए, फिर उसके बाद में क्या है कि एक और अमेंडमेंट लाया कि हाँ, फिर हमने बोला कि भैया एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ में दो अदर इलेक्शन कमिश्नर होंगे, तो टोटल तीन बंदे ये होते हैं। अब ऐसे ही क्या है कि जो हमारी सीवीसी है इसके अंदर में क्या है कि दो हमारे अदर विजिलेंस कमिश्नर ऑफिसर है। तो जैसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर से ना, ऐसे ही हमारे सीवीसी है। तो यहाँ पर याद रखना ये भी तीन है और ये भी तीन है। अब यहाँ पर हम क्वेश्चन को पढ़ेंगे कि ये सीवीसी के बारे में क्या कह रहा है। तो पहला ये कह रहा है, पहला ये कह रहा है कि क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, तो हमारा स्टेटमेंट हो जाती है गलत, क्योंकि यहाँ पर याद रखना है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, ये हमारी पहले एग्जीक्यूटिव रिजोल्यूशन ला करके मतलब एक एग्जे वो बनाई गई थी, फिर उसके बाद में ये स्टैट्यूटरी बॉडी बना दी गई थी। तो पहली स्टेटमेंट हो जाती है हमारी ये गलत। फिर यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है इसके जो चेयरमैन है और वो मेंबर से अपॉइंट करे जाते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा, तो ये स्टेटमेंट हो जाती है ठीक। तो कह रहा है कि which of the following statement are correct, तो हमारा आंसर होएगा सेकंड ओनली। तो ये हो गया, हमने ये देख लिया। अब यहाँ पर क्या है कि हम एटीन्थ क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है which of the following correct है with reference to right to constitutional remedy provided under article 32 of the constitution. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि रिट पिटीशन के बारे में बोल रहा है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखते हैं कि ये रिट पिटीशन, तो आपको पता होगा कि जैसे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में क्या है कि पांच रिट पिटीशन है, जैसे हैबीज कॉर्पस हो गया, मैंडेमस हो गया, सर्टियोरारी हो गई, ऐसे ही दो और है। तो इस तरीके से क्या है कि आर्टिकल 32 यानी कि ये रिट पिटीशन को हम यूज़ कर सकते हैं कि अगर हमारा फंडामेंटल राइट वॉयलेट हो रहा है तो हम क्या है कि आर्टिकल 32 का यूज़ करके सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं, आर्टिकल 226 का कि हम हाई कोर्ट के अंदर में जा सकते हैं। सो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि जैसे हम ये MCQ करेंगे ना, तो मैं आपको इतनी बार ये सारी चीज़ें बोलूँगा कि आपको वीडियो देखते देखते क्या है कि ये सारे आर्टिकल याद हो जाएंगे। तो आपको क्या है कि एक एनहेंसमेंट मिलेगी, एक एज मिलेगी अपने PRELIMS के लिए और आंसर राइटिंग लिखने के लिए।
तो यहाँ पर क्या कि आर्टिकल 32, आर्टिकल 226 ये हो गया। अब यहाँ पर कह रहा है कि which of the following correct with reference to constitutional remedy provided under article 32 of the constitution. तो यहाँ पर ये हमने देख लिया बेसिक। अब पहला स्टेटमेंट कह रहा है it is invoked to determine the constitutionality of any executive order और legislation if it directly infringes any of the fundamental right. तो ये स्टेटमेंट हो जाती है बिल्कुल ठीक, अगर हमारा फंडामेंटल राइट वॉलेट होता है तो हम इसका यूज़ कर सकते हैं। सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है the Supreme Court has original and exclusive jurisdiction in case of enforcement of fundamental right. तो स्टेटमेंट हो जाती है गलत। यहाँ पर ये देखो ओरिजिनल की बात कर रहा है कि खाली सुप्रीम कोर्ट ही है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के अलावा कोई और सुनवाई कर नहीं सकता, तो स्टेटमेंट गलत हो गई, हम हाई कोर्ट भी जा सकते हैं। और एक्सक्लूसिव ज्यूरिसडिक्शन का मतलब कह रहा है कि जैसे दो हम चीज़ें होती है ना, जैसे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, तो एक्सक्लूसिव का मतलब हो गया सबसे पहले। तो ये बात कर रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में हम जा सकते हैं सबसे पहले, तो ये स्टेटमेंट होती है गलत। अगर सपोज करो किसी के घर के पास में हाई कोर्ट है तो वो क्या करेगा, सुप्रीम कोर्ट ना जा करके अपने हाई कोर्ट में चले जाएगा। तो इस तरीके से क्या है कि हमारे पास चॉइस है कि हम हाई कोर्ट में जाए या फिर सुप्रीम कोर्ट में जाए। अब यहाँ पर थर्ड स्टेटमेंट कह रहा है it is a basic feature of the constitution and can not be taken away even by a constitutional amendment. ये वाली स्टेटमेंट हो जाती है बिल्कुल ठीक, क्योंकि आर्टिकल 32 क्या है, ये हमारा बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है और ये बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है तो ये अमेंडमेंट के जरिए इसको छीना नहीं जा सकता है। तो हमारी पहली और तीसरी स्टेटमेंट जो यहाँ पर ठीक हो जाती है। अब नाइनटीन क्वेश्चन कह रहा है कि which of the following are the reasons for creating union territories in India. तो दोस्तों आप यहाँ पर ऐसे समझो ये हमारा इंडिया का मैप हो गया और ये क्या है कि हमारा नॉर्थ ईस्टर्न वाला रीजन है। तो यहाँ पर जब भी यूनियन टेरिटरी की बात करें ना, आप नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन को अपने दिमाग में इमेजिन करा करो। तो आप ऐसे इमेजिन करना कि जैसे यहाँ पर नागालैंड वगैरह देखने को मिलता है, तो यहाँ पर क्या है कि उस टाइम के दौरान में, यानी कि ऐसे समझो जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जा रहा था उसके बाद में 1960 1970 आता है, तो यहाँ पर इंसर्जेंसी बहुत देखने को मिलती है। तो सरकार ने क्या करा, यहाँ पर बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। अब यहाँ पर क्या है कि इतने सारे फीचर्स होने के बाद में सरकार चाहती थी कि इनको क्या है कि इंडिया, मेनलैंड इंडिया से एसिमिलेट कर दे, इनको कल्चर के साथ में मिल करके। तो सरकार ने क्या करा, उस टाइम इंसर्जेंसी बहुत ज़्यादा था, सेपरेटिज्म की टेंडेंसी बहुत ज़्यादा थी, तो उस टाइम सरकार ने क्या करा, इनको यूनियन टेरिटरी बना दिया। तो ऐसे ही क्या कि यूनियन टेरिटरी बना दिया ताकि ये फिर जब टाइम आएगा तो इनको स्टेट का दर्जा दे दिया जाएगा। तो यहाँ पर अब दे, देखते हैं कि क्या रीज़न थे सरकार ने यूनियन टेरिटरी को बनाया। जैसे कल्चरल डिस्टिंक्टिवनेस बिल्कुल ठीक हो जाता है, स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस बिल्कुल ठीक, इंटरेस्ट ऑफ ट्राइबल पीपल बिल्कुल ठीक हो जाता है, एडमिनिस्ट्रेटिव कंसिडरेशन बिल्कुल ठीक। तो यहाँ पर क्या कि हमारे चारों फीचर जो है बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। अब यहाँ पर ट्वेंटी वन यानी कि लास्ट का क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है कि which of the following fall within the purview of freedom of speech and expression जो हमको आर्टिकल 19 के अंदर में दिए गए हैं। सो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि हमारा ना आर्टिकल 19 है, तो इसके दो पार्ट है, 19 क्लॉज 1 क्लॉज 2। तो इसके अंदर में क्या है कि इसके अंदर में भी सब क्लॉज आता है, जैसे article 1 clause A clause B clause C clause D clause E, एफ ना होकर के क्लॉज जी है। तो एक तरीके से क्या है कि ये हमको फ्रीडम ऑफ स्पीच, आप ऐसे याद रखने लेना फौजी, यानी कि freedom of speech and expression के बारे में बताता है। अब इतनी सारे राइट्स तो देता है, लेकिन जो हमारा 19 क्लॉज 2 है ये हमको रिस्ट्रिक्शन के बारे में बताता है, जैसे कि हमको पब्लिक ऑर्डर हो गए, हेल्थ हो गए, मोरालिटी हो गए। तो फंडामेंटल राइट्स में आप देखोगे कि ये तीन ही ऐसी मतलब मेन चीज़ है जो हमको रिस्ट्रिक्शन लगाता है। तो ये हो गया बेसिक। अब यहाँ पर कहता है कि हमको फ्रीडम ऑफ साइलेंस देता है कि हमको चुप रहने का भी अधिकार है, बिल्कुल ठीक। राइट टू स्ट्राइक, तो दोस्तों ये क्या है कि बिल्कुल गलत हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर शायद सुप्रीम कोर्ट का बिल्कुल एक केस आया था, जजमेंट आया था, उन्होंने बताया कि तुम्हारे पास राइट तो है लेकिन मतलब बहुत सारे राइट है, लेकिन तुम्हारे पास स्ट्राइक करने का राइट नहीं है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये स्टेटमेंट हो जाती है गलत, पहली होती है ठीक। कह रहा राइट टू टेलीकास्ट, ये भी ठीक हो जाता है, हमको राइट है। Right to know about government activities, ये भी ठीक हो जाती है। तो ये वाली हमारे क्या है कि हमारे वन थ्री फोर हाँ ऑप्शन का ये रहे, तो ये हमारे स्टेटमेंट हो जाती है ठीक। सो दोस्तों ये थे हमारे आज के करंट अफेयर्स, ये सेट टू था हमारा। तो दोस्तों अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए ना, लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने का। अगर आपको ये वीडियो सीरीज़ अच्छी लग रही है तो दोस्तों like comment share and subscribe करिए। सो दोस्तों अभी के लिए इतना, थैंक यू गाइस।